सब्सक्राब कीजिए हेल एंग्चन चानल को बेल आइकन को तबाईए हेल टिप्स और होम रेमेडिस सबसे पहले देखने के लिए आयरवेद अपनाए स्वाज बनाए आयरवेद ही एक ऐसे चिकिस सब पद्दती है जो रोगों को जड़ से खत्म करती है हाई फ्रेंड सेल इंचन यूटूब चानल पर आपका फिर से एक बार स्वागत करता हूँ आज हम एक मतोपोरन टापिक पर बात करने वाले है सिर्फ दो हपते हल्दी वाला दूद पीने से सहत को क्या-क्या भाइदे होते है इसके बारे में बात करने वाले है पूरी बात जानने के लिए इस वीडियों को शुरू से आन तक जरूर देखिए लेकिन आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे निवेदन करना चाहता हूँ कि अभी तक आपने हमारे चनल को सब्सक्राइब नहीं किया है जिसे देखकर आप आपने बीमारे का इलाज घर पर कर सके हल्दी का उप्योग हम अपने रसोई से लेकर दार्मिक और मांगलिक कारियों में प्राचिनकाल से करते आ रहे है इसके इस्तिमाल से न सिर्फ खाने का सौध बढ़ता है बलकि इससे सेथ भी अच्छी रहती है इसे एक नैचरल अंटिसेप्टिक माना गया है अगर हल्दी को दूद के साथ मिला कर पिया जाए तो इसके फाइदे दुगने हो जाते है हल्दी वाला दूद पीने से शरिर को धेर सारे फाइदे होते है हल्दी और दूद को एक साथ मिला कर पीने से यह आपको कई बिमारियों के इनफेक्शन होने से बचाती है हल्दी को जब दूद के साथ मिलाया जाता है तो यह सेहत के लिए बहुती एक लापकारे मिसरन बन जाता है लेकिन हल्दी वाला दूद बनाने का एक तरीका रहता है वो मैं आपको बता देता हूँ हल्दी वाला दूद बनाने के लिए आपको हल्दी पाउडर की जगव हल्दी की गाट को लेना है चाहिए यह आपके लिए ज़्यादा फाइदे मंद रहता है एक इंच हलती के टुकडे को ले लीजिए और इसके छोटे-छोटे टुकडे कर दीजिए इसे 15 मिनिट तक दूद में उबा लिए इसे एक प्रभावशाले डिंग तयार हो जाएगा जो आपके लिए एक अमरुत के समान ह हो जाएगा दूद को अब चान कर हलका गर्म होने पर खाली पेट सुबह और रात को सोने से पहले एक गंटा पी लीजिए तो आईए दोस्तों जानते हैं हल्दी वाला दूद पीने से सेहत को क्या-क्या पैदे होते है नमबर एक पिरेट्स के दर्द से रहत दिलाए हल्द हल्दी वाला दूद पीने से पिरेट्स के दवरान होने वाले दर्ध से रावत मिलती हैं, घर्बहती मैलाओं को प्रसव में आसानी, डिल्योरी के बाद सेहत में सुदार जादा दूद पैदा करना और शेरीर को जल्दी नॉर्मल करने में हल्दी वाला दूद नमबर दो वजन कम करे। चमक आने लगती है। इससे चेहरे में नया निकार आने लगता है। हल्दी वाला दूद्ध पीने से चेहरा कांतिमय हो जाता है। रुई के फाये को हल्दी वाले दूद में भिगो कर प्रभाय जगव पर 15 मिनिट तक लगाई एं। इससे त्वचा की लाली कम होने लगती है इससे आपकी स्कीन में निकार भी आ जाता है इसमें सुजन और जलन को दूर करने वाले गुन पाये जाते है जिसके कारणियों ब्रेश्ट स्कीन फिपडे, प्रोस्टेट और बड़ी आद के कैंसर होने से रोकता है एक रिसर्च के अनुसार हल्दी में मौझूद तत्व, कैंसर सेल्स, डिने को होने वाले नुकसान से भी रोकता है नमबर पाच हटियों को मजबुत बनाए हल्दी वाला दूद पीने से हटिया मजबुत बनती है रोजाना हल्दी वाला दूद पीने से शिरूर को उचित मतरा में कैल्सियम की प्राप्ती होती है यह कैल्सियम का बहुती अच्छा स्वर्स है और इससे हटिया स्ट्रंग और हिल्दी रहती है आपको जानकर हैराने होगी कि क्रिकेट के मान बल्लेबाज और भारत रत्न सचिन तेंड कर भी हटियों को मजबुत बनाने के लिए इस हल्दी वाले दूद को रोजाना पिती थे यह आस्टेवाले दूद के मरीजों को भी फैदा पहुंचाता है हल्दी वाले दूद को सर्दी खाशी का सबसे बेहतरीन इलाज माना जाता है क्योंकि यह आपके शरिल में गर्माहट अता है जिससे फेपडो और साइनस की चकड़न से तुरंत रहत मिलती है इसके सेवन से गले की खाराश, सर्दी खुकाम और खासे से तुरंत रहत मिलती है इसलिए अगर आपको सर्दी हो गई है तो गर्म दूद में थोड़ी से हल्दी मिला कर पिए इससे आपको सर्दी खुकाम से कापी आराम मिलेगा तो दोस्तों, हल्दी के दूद पीने के फायदे आप जानी चुके होगे, इस व्यडियो में आपको यही जानकारी देनी थी, मैं उमीद करता हूई कि यह आपको जानकारी फायदे मन्लगी होगी, तो इस व्यडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों और प्रमेंबर के साथ वाट टेक क्यार